हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं अभय, स्वागत है मेरे YouTube channel healthy eye official में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Torch Eye Examination के बारे में। टॉर्च के माध्यम से हम पेशेंट की आंख में क्या-क्या चीज़ें एग्जामिन कर सकते हैं। तो दोस्तों जब पेशेंट आपकी ऑप्टिकल शॉप या फिर क्लिनिक में आता है तो सबसे पहले उससे आँख की हिस्ट्री के बारे में पूछते हैं कि उसकी आँख में क्या प्रॉब्लम हुई है, वो सारी चीज़ें हम हिस्ट्री के माध्यम से जान लेते हैं। मैंने एक हिस्ट्री के ऊपर भी वीडियो बनाया है जो कि हिस्ट्री के बारे में हम क्या-क्या पॉइंट्स पूछ सकते हैं, ये सब मेरी पिछली वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। तो आप जिन लोगों ने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो वे मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं Torch Eye Examination के बारे में। टॉर्च के माध्यम से हम क्या-क्या चीज़ें एग्जामिन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम टॉर्च के माध्यम से orbit देखते हैं, orbit की position का पता लगाते हैं कि orbit की position सही है या सही नहीं है। cornea देखते हैं, cornea हमारी clear है या फिर cornea में कोई इंजरी हुई है, ये सब चीज़ें हम टॉर्च के माध्यम से देखते हैं। cornea से जुड़ा हुआ पार्ट हमारा limbus होता है, वो भी हम टॉर्च के माध्यम से देख सकते हैं। साथ ही conjunctiva और sclera को भी टॉर्च के माध्यम से देखते हैं। eyelashes, आईलिड को भी हम टॉर्च के माध्यम से देखते हैं। अगर हमारा प्यूपिल डायलेट है तो Iris के moment तथा pupil की position के बारे में भी हम पता लगा सकते हैं टॉर्च के माध्यम से ही। तथा Purkinje images भी देखते हैं। Purkinje images से हम मोतियाबिंद, जिसको हम cataract बोलते हैं, उसका भी पता लगा सकते हैं। और साथ ही हम anterior chamber भी देख सकते हैं टॉर्च के माध्यम से और puncta को देखते हैं। ये सारे बेसिक पॉइंट हैं जो हम टॉर्च के माध्यम से एग्जामिन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके क्लिनिक या ऑप्टिकल शॉप में कोई पेशेंट आता है तो ये सारी बेसिक चीज़ें हम टॉर्च के माध्यम से हमें ज़रूर देखनी चाहिए, जिससे कि हम उसकी सही तरह से जांच और उसका सही तरह से सॉल्यूशन निकाल पाएँ। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो like करें, subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह की जानकारी हमारे नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलती रहे। तो दोस्तों अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।